आदर्णिय उप्राष्ट पती जी, आदर्णिय स्पीकर महोदय, मंच पर विराजमान, सभी वरिष्ट महानुभाव, और 140 करोड देश्वासियों के प्रतिनीधी, सभी मानिय सामसदगाण। आपको और देश्वासियों को गनेश्च तुर्थी की अनेक अनेक शुपकाम लाएं। आज हम यहां विक्सीज भारत का संकल्प दोहराना, फिर एक बार संकल्ब बद्ध होना और उसको परिपूर्ण करने के लिए जी जान से जुटने के इरादे से नए भवन की तरप्रस्थान कर रहे हैं। सम्मानिय सभाग्र, यह भवन और उसमें भी यह सेंट्रल हॉल, एक प्रकार से हमारी भावनाओं से भरा हुआ है। हमें भावुग भी करता है और हमें हमारे करतव्य के लिए प्रेजित भी करता है। आजहादी के पूर्व, यह खन एक प्रकार से लाइबरेरी के रुप में इस्तमाल होता था। लेकिन बाद में सम्विधान सभागी बैठके यहाँ शुरू हुई और उन सम्विधान सभागी बैठकों के द्बारा गहन चर्चा विचाना करकर के, हमारा सम्विधान यहीं पर आकार लिया। हमारा यह सेंटर हॉल है। इसी सेंटर हॉल में भारत के तिरंगे को अपनाया गया। हमारे राष्ट्रगान को अपनाया गया। और अइतिहासिक अउसरों पर आजहती के बाद भी सभी सर्वकारों के दर्मियान अनेक अउसर आये। जब दोनों सदनों ने मिलकर के यहां पर भारत के भागे को घरने के पर विचार किया। सहमती बनाई और निल्डे भी किये। 1952 के बाद दुनिया के करीब 41 राष्टा द्यक्षोने इस सेंट्रल हॉल में हमारे सभी मान्य सांसदों को सम्मोधित किया है। हमारे राष्टपती महोधियों के द्वारा 86 बार यहां सम्मोधन किया गया है। बीते साथ दसकों में जो भी साथी इन जिम्मेवारियों से गुजरे हैं, जिम्मेवारियों को समाली हैं। अनेक कानूनों, अनेक संसोधन और अनेक सुधारों का हिस्सा रहे हैं। अभी तक लोगसभाव और राजसभाव ने मिलकर करीब करीब चार हजार से दिक कानून पास किये हैं। और कभी ज़रूरत पड़ी तो जोइंट सैसन के माध्यम से भी कानून पारिज करने की दिशा में रननिती बनानी पड़ी। और उसके तहद भी दहेज रोगठाम कानून हो। बैंकिंग सर्विस कमिशन बील हो। आतंग से लड़ने के लिए कानून हो। ये संयुक्त सत्र में पास किये गए हैं। इसी ग्रह में पास किये गए। इसी संसद में मुस्लिम बहन बेटियों को न्याय की जो प्रतिक्षा थी। शाबानों केस के कारण कुछ उल्टी पाटी पर चल गई थी। इसी सदन ने हमारी उस गलतियों को ठीक किया। और तीन तलाग विरुद कानून हम सब ने मिलकर के पारित किया। संसद ने बिते वर्षों में ट्रांसजेंडर को न्याय देने वाले कानूनों का भी निर्मान किया। इसके बाद ध्यम से हम ट्रांसजेंडर के प्रती सद्भाव और सम्मान के भाव के साथ उनको नोकरी, शिक्षा, स्वास, बागी जो सुविधाये हैं एक गरीमा के साथ प्राप्त कर सके इसकी दिशा में हम आगे बड़े हैं। हम सभी ने मिलकर हमारे दिव्यांग जनों के लिए भी उनकी जरौतों को देखते हुए, उनके एश्पिरेशन को देखते हुए, ऐसे कानूनों के निर्मान किया, जो उनके लिए उजवल भविश्की गारंटी बन रहे हैं। आर्टिकल 370 हटाने से लेकर विश्य ऐसा रहां, जो सायद ही कोई दसक ऐसा होगा, कि चर्चा न हुई हो, चिंता न हुई हो, और मांग न हुई हो। आक्रोश भी वेक्त हुआ, सभाग्रा में भी हुआ, सभाग्रा के बार भी हुआ, लेकिन हम सब का सोभाग्य है, कि हमें इस सदन में आर्टिकल 370 से मुक्ति पाने का अलगावाद, आतंकवाद के खिलाब लड़ाई लंडे का एक बड़ा महत्रमन कदम, अरे इसे महत्रमन काम में, मानिय सांसदों की, सांसद की, बहुत बड़ी भूमी का है, जम्मु कश्वीर में, इसी सदन में निर्मित हुआ सम्विधान, हमारे पुर्वजों ने दिया हुआ ओ, महा मुल्य दस्तावेज, जम्मु कश्वीर में लागू करते हैं, तो इस मिट्टी को प्रणाम करने का मन करते हुआ है। आज जम्मु और कश्वीर, शान्ति और विकास के रास्ते पर चलने के लिए, प्रतिबद्ध हुआ है। और नए उमंग, नए उत्सा, नए संकल्व के साथ, जम्मु कश्वीर के लोग, आगे बढ़ने का कोई मोकाब छोड़ना नहीं चाहते हैं। ये दिखाता है कि संसद के सदस्चों ने मिल करके, संसद के भवन में कितने महत्पपुन काम किये हैं। मानि संसद गन, लाल किले से मैंने कहा था, यही समय है, सही समय है। एक के बाद एक घटनाओं के तरफ हम नजर करेंगे, हर घटना इस बात का गवा दे रही है, यहां आज भारत एक नई चेतना के साथ उनर जागरत हो चुका है। भारत नई उर्जा से भर चुका है। और यही चेतना यही उर्जा, इस देश के कोटी कोटी जनों के सपनों को संकल्प में परिवर्तित कर सकती हैं, और संकल्प को परिशम की पराकाष्ठा करकर के सिद्धी तक पहुँचा सकती हैं। यह हम देख सकते हैं। और मेरा भी स्वास है, देश जिस दिशा में चल पड़ा है, इच्छित परिणाम अवश्य प्राप्त होंगे। हम गती जीतनी तेज करेंगे, परिणाम उतने जल्दी मिलेंगे। आज भारत पांचवी अर्थ वस्तापर पहुचा है, लेकिन पहले तीन में पहुचने के संकल्प के साथ बढ़ रहा है। और मैं एक जिस स्थान पर बैठा हूँ, जो जानकारिया प्राप्त होती है उसके आधार पर। विश्व के गर्मान ये लोगों से बात्चीत करता हूँ, उसके आधार पर। मैं बड़े विश्वास से कह रहा हूँ, हम में से कुछ लोगों की निराशा हो सकती है। लिकिन दुनिया अस्वस्त है कि भारत टॉप फ्री में पहुंचे के रहेगा। भारत का बैंकिंग सेक्टर आज अपनी मजबूती के कारण से फिर एक बार दुनिया में सकारात्मक चर्चा का केंद्र बनाव हुआ है। भारत का गवर्नेंट्स का मोडल यूपी आई डिजिटल स्टेक। मैं इस जिट्वेंटी में भी देख रहा था मैंने बाली में भी देखा। टक्नोलोजी की दुनिया को लेकर के भारत का नवजवान जिस प्रकार से आगे बढ़ रहा है। पूरे बिश्व के लिए कवतुग भी हैं, आकर्शन भी हैं और स्विकृती भी हैं। हम सब उस ऐसे कालखन में हैं मैं कहूंगा हम लोग एक भाग्यवान लोग हैं। ऐसी भाग्यवान समय में हमें कुछ दाईत्म निभाने का अउसर आया है। और हमारा सबसे वड़ा भाग्य है कि आज इंजियन एस्परेशन्स उस उन्चाई पर हैं जो शायर पिछले हजार साल में नहीं रहे होंगे। गुलामी के जंजिरों ने उसके एस्परेशन्स को दबोच के रखा था। उसकी भावनाओं को तहस नहस कर दिया था। आज आज भारत में अपने सपने संजो रहा था। चुनोतियों से जूज रहा था। लेकिन मिलकर क्या जहां पहुचे हैं अब बहां वो रुकना नहीं चाहता है। वो एस्परेशनल सुसाइटी के साथ नए लक्ष गणना चाहता है। जब एस्परेशन सुसाइटी सपने संजोते ही हो। संकल्प लेकर के निकल पड़ी हो। तब पुराने कानूनों से मुक्ति पाकर नए कानूनों का निर्मान करके उजबल भविशे के लिए एक मार्ग प्रसत करने का दाइत्वां हम सभी साउसदों का सभी शेस होता है। साउसद में बढ़ने वाला हर कानून, साउसद में होने वाली हर चर्चा, संसद से जाने वाला हर संकेत, इंडियन एस्पिरेशन को बढ़ावा देने के लिए ही होना चाहिए, यह हम सब की भावना भी है, कर्तब्य भी है, और एक एक देशवासी की हम से अपेच्छा भी है। हम जो भी रिफॉर्म करें, उसके मूल में इंडियन एस्पिरेशन सबसे सरवोच्च पद पर होना चाहिए, प्रात्फिक्ता पर होना चाहिए। लेकिन मैं बहुत सोच समझ करके कहना चाहता हूँ, क्या कभी छोटे कैनवास पर कोई बड़ा चित्र बना सकता है क्या। जैसे छोटे कैनवास पर बड़ा चित्र नहीं बन सकता, वैसे हम भी अगर हमारे सोचने के कैनवास को बड़ा नहीं कर सकते, तो भव्य भारत का चित्र भी हम नहीं अंकित कर सकते। 75 साल का हमारे पास अनुभव है, हमारे पुर्वजों ने जो कुछ भी रास्ते बनाएं, उससे हमने सीखा है, हमारे पास एक बहुत बड़ी विरासत है, इस विरासत के साथ अगर हमारे सपने हमारे संकल पर जुड़ जाए, हमारा सोचने का दाइरा बदल जाए, हमारा कहनबास बड़ा हो जाए, तो हम भी उस भव्य भारत के चित्र को अंकित कर सकते हैं, उस तश्वीर का खाका खीच सकते हैं, उसमें रंग भरने का काम हम भी कर सकते हैं और आने वाली पीड़ी को वो भव्य दिव्य मा भारती के हम उनको सुप्रत कर सकते हैं जोस्तों हम बुरुत काल के 25 वरसों में भारत को अब बड़े केनवास पर काम करना ही होगा अब हमारे लिए छोटी छोटी चीजों में उलजना वो वक्त चला गया है हमें आत्मनिर भर भारत बनाने के लक्ष को सबसे पहले परिपूर्ण करना चाहिए और हम से शुरुवात होती है और नागरिक से शुरुवात होती है और आज दुनिया में भी एक समय ऐसा था कि लोग मुझे कहते थे हमारे बड़े बड़े बुद्धी जीवी और अर्थसात्री लिखते थे कि मोधी आत्मनिर भर की बात करता है तो और मटिलेटरिजम के सामने चुनोती तो बन नहीं जाएगा ग्लोबल एकोनोमिक के जमाने में चीक तो नहीं होगा लेकिन पांच साल के भीतर भीतर देखा दुनिया भारत के आत्मनिर भर मोडेल की चर्चा करने लगेगे और कौन हिंदुस्तानी नहीं चाहेगा कि डिफ्रेंट सेक्टर में आत्मनिर भर हो एनर्जी सेक्टर के में हम आत्मनिर भर हो एडिबल ओई या इस देश को आत्मनिर भर नहीं होना चाहिए क्रिशी प्रधान देश हम कहते हैं खाहने का तेल क्या अब देश बाहर से लाएगा बहुत समय की मांग है कि हमें आत्मनिर भर भारत को संकल्प को पूरा करना यह हम समका दाइत्व है उसमें दल आडे नहीं आते हैं तुर्ब दिल चाहिए देश के लिए चाहिए हमें अब मैनुफेक्ट्रिंग सेक्टर बे दुनिया में सर्वस्ट्रेश्ट बनने की दिशा में ही कदम रख रहे होंगे और मैरे एक बरलाल के लिए से का था जीरो डिफेक्ट जीरो एक्फेक्ट हमारे प्रोडक्ट में कोई डिफेक्ट नहों हमारी प्रक्रिया में परियावरन पर कोई इफेक्ट न हो ऐसा जीरो डिफेक्ट जीरो इफेक्ट वाला हमें दुनिया के सामने मैनुफेक्टिंग शेत्र में जाना हो हमारे डिजाइनर हमारे यहां निर्मान हो रही डिजाइन्स हमारे सौपफ़ेर हमारे अग्रिकल्चर प्रोडक्स हमारे हस्त सिल हर छेत्र में अब हमें वैश्विक माप दंडों को पार करने के इरादे से ही चलना चाहिए तब जाकर के विश्व के अंदर हम अपना जंडा फैरा सकते मेरे गाउं में मेरा सबसे अच्छा हमाल हो इतनी बात नहीं चलेगी मेरे राज में मेरा सबसे अच्छा प्रोड़क्ट नहीं चलेगा मेरे देश में मेरा सबसे अच्छा प्रोड़क्ट नहीं चलेगा दुनिया में मेरा प्रोड़क्ट सबसे अच्छा होगा हमारी उनिवर्सिटी दुनिया के अंदर टॉप रेंकिंग में आएं अब इसमें हमें पीछे नहीं रहना है हमारे सिख्षा जगत को नई नेशनल एजुकेशन पॉलिसी मिली है एक खुलापन है सर्व स्विकृत बरी है उसके सहारे हमें चलन पना है और दुनिया के टॉप पोस उनिवर्सिटी में अभी जब G20 में विश्व के मेमान आये तो मैंने नालंदा की एक तश्वीर रखी थी वहाँ और ज़िए मैं दुनिया को कहता था पंदरा सो साल पहले मेरे देश में दुनिया के उत्तम से उत्तम उनिवर्सिटी हुआ करती थी तो उनके सुनते ही रह जाते थे लेकिन हमें उसे प्रेणा लेनी है पर प्राप्त तो अभी करके रहना है यह हमारा संकल पोणा है आज हमारे देश का नوجवान खेल जगत के अंदर दुनिया में हमारी पहचान बना रहा है टियर टू, टियर फ्री सिटी से गाउं गरीब परिवारों से गाउं से देश के नोजवान, देश की बेटे-बेटिया, आज खेलकुत के जीवन में हमारा नाम रोशन कर रही है लेकिन देश चाहता है, और देश का संकल्प होना चाहिए कि अब खेलकुत के हर पोडियम पे, हमारा तिरंगा भी लहरा भाओगा हमें, अब पूरा दल, पूरा हमारा दिमाद, क्वालिटी पर फोकस करना ही होगा ताकि हम, भीश्व की आश आपेक्शाओं के नुकूल, और भारत के सामन्ने मानवी के जीवन में भी क्वालिटी आफ लाइफ के प्रती जो एस्पिरिशन बड़ा है, उसको हम एड्रिस कर पाएं और जैसे मैंने कहां, हम भागवान हैं, हम उस समय काम कर रहे हैं जब समाज अपने आप एक एस्पिरिशन सुसाइटी है हमार और भी एक भाग्य है, कि हम उस समय हैं, जब हिंदुस्तान युवा देश है हम दुनिया में सबसे ज़्यादा जन आबादी वाला तो देश बने ही हैं लेकिन सबसे बड़ी आबादी, उसमें भी सबसे युवा ये पहली बार हुआ है जिस देश के पास ये युवा शक्ती हो, युवा सामर्तव हो, तब हमें उसकी टालेंट पे भरोसा है हमें उसकी संकल पर शक्ती पे भरोसा है, उसकी साहस में भरोसा है और इसलिए हम चाहते हैं कि दुनिया में भारत का युवा अग्रिम पंक्ती में नजनाना चाहिए बोस्थिती पैदा हो रिशाए आज पुरे दुनिया को स्कील मैंट पावर की बहुत बड़ी ज़रूरत है और भारत बीश्व की इस आवश्एक्ता की पूर्ती के लिए अपने आपको सज्ज कर सकता है और उन आवश्एक्ताओं को पूरी करकर के दुनिया में अपनी एक जगा भी बना सकता है अर इसलिए विश्वक में उनकी आवश्चक्ता के लिए किस प्रकार के manpower की जरूत है किस प्रकार के उनको human resource की जरूत है उस skill mapping का काम भी चल रहा है और उस chemical skill mapping के अनुसार भारत के अंदर skill development के तरह हम बल दे रहे हैं और जितना जादा हम skill development के बल देंगे भारत के नव जवानों का सामर्द वीश्व में अपना डंका बजाने में कोई कम ही नहीं रखेगा और हिंदुस्तानी जहां गया है उसने अच्छाई की छाप छोड़ी है कुछकर गुजर्री की छाप छोड़ी है ये सामर्द हमारे अंदर पहले से पढ़ा हुआ है एक साथ खुलने का निर्णे किया पूरे दुनिया में बहुत बड़ी रिक्वार्मेंट है नर्सिंग की हमारी बेटी आँ हमारे बेटे उस छेतर में दुनिया पे पहुंच सकते हैं आसानी से पहुंच सकते हैं पुरे वीश्व की जरूरत है और यह तो मानुता का काम है जि गुदान दे सकते हैं कहने का तात्पर यही है हर छोटी चीज पर बारिकी से ध्यान देते हुए उस पर अपना ध्यान के इंद्रिज करते हुए हमें आगे बढ़ना है हमें भविश्य के लिए सही समय पर सही फैसले भी लेने होते हैं हम फैसलों को टाल नहीं सकते हैं हम र अपने आपको बंदीद नहीं बना सकते हैं हमें तो देश के एस्पिरेशन के लिए हिम्मत के साथ नहीं निर्ने करने होते हैं आज सोलर पावर के इस हभलत मूवमेंट्स हमारी भावी पीडी के लिए एनर्जी काइसे से मुक्ती की गारंटी दे रहा है आज मिशन हाइड टेक्नोलोजी में बड़लाव आ रहा है उसके समाधान का रास्ता देने का सामर्त रखती है आज हमारा सेमी कंड़क्टर जिस प्रकार से जीवन चलाने में हमारे रदय की जरुद रहती है वैसे ही आज हमारी टेक्नोलोजी चीप्स के बिना चल नहीं सकती है और सेमी और उसके लिए बहुत अनिवार यह है उस दिशा में हम आगे जाकर के एलेक्ट्रोनिक मेनिफेक्टिंग में कोई रुकावट ना आए और जीवन कहीं अटक न जाए उसलिए बहुत बड़ी मात्रा में हम काम कर रहे है जल जीवन मीशन हर जिले में 75 अमर्द सरोवर हमारी भावी पीडी को हमारे बच्चे बच्चों को बच्के भी बच्चे उनको कभी पानी के बिना तरस्था न पड़े इसकी चिंता हम आज कर दो विश्व के बाजार में हमारा हर व्यापार कारोबार पहुंचे कॉंपिटिटिव ताकत के साथ खड़ा रहे लोजिस्टिक सिस्टिम को और अधीक कम खर्च वाला बनाना एफिशन बनाना वो दीशा में हम बहुत नीतिया ले करके चल रहे हैं आज समय की मांग है कि भारत का एक ऐसा भारत के हम निर्मान करे नॉलेज इनोवेशन ये समय की मांग है और दुनिया में हमें अगरीम पंक्ति में जाने का रास्ता भी है और इसलिए पिछले हमने समय देश्टन एजुकेशन पॉलिशी के साथ साथ टेक्नोलोजी के बढ़ावे के लिए हमने रीसर्ट और इनोवेशन का एक कानून भी पारित किया है ताकि हमारे दे प्रियान तीन की सबलता के बाद देश के नवजवानों के मन में विज्ञान की तरफ आकर्शन बढ़ रहा है हमें मौका घवाना नहीं है हमारी युवापीटी को हमने रीसर्ट और इनोवेशन के लिए पूरे अवस्त देने है और इस इको सिस्टिम को बनाने के लिए हमन एक उजवल भविश के निर्मान की नीव रखी है आदर इन्य बंदुगां सामाजे ग्ञान यह हमारी पहली शर्प है बिना सामाजे ग्ञाय बिना संतुलन बिना समभाव बिना समत्व हम इच्छित प्रणामों को घर के भीतर प्राप्त नहीं कर सकते लेकिन सामाजिक न्याय की चर्चा बहुत सीमित बनके रह गई हमें उसको व्यापक रुपने देख रहा होगा हम किसी गरीब को कोई सुविधा दें किसी समाज में दबे कुचली व्यक्तिक को कोई की सड़क बन जाए ना वो भी सामाजिक न्याय के लिए उसको मजबूती देती है उसके गर्तिय नदीक में बच्चों के लिए अगर स्कूल खूल जाए तो वो भी उसको सामाजिक न्याय की मजबूती देती है उसको बिना खर्च अगर आरोग्य में सबह के जरूत पड़ वो मिलें तब जाकर के सामाजिक न्याय के मजबूती मिलती है और इसलिए जिस प्रकारते समाज व्यवस्ता में सामाजिक न्याय जरूरत है बैसा ही राष्ट व्यवस्ता में सामाजिक न्याय के आवश्चता है अब देश का कोई हिस्सा पीछे रह जाए अब इक्सित रह ज ये भी सामाजी ग्ण्याई के खिलाब है दुर्भाग जिते देश का पुर्वी इलाका भारत का पुर्वी भाग जो सम्रुद्धी से भरा हुआ है लेकिन वहां के नौजवानों को रोजगार के लिए दुसरे इलाके में जाना पुट रहा है ये स्थिति हमें बदलनी है हमारे देश के उस पुर्वी भाग को इलाका को सम्रुद्ध बना करके सामाजी ग्ण्याई की मजबूती भी हमने देगी असंतुलित विकास शरीर कितना भी स्वस्त क्यों न हो लेकिन एक उंगली को भी अगल लक्वा मान गया है तो सरीर स्वस्त नहीं माना जाता है भारत कितना ही समरुद्ध हो लेकिन कोई अंक उसका दुरबल रह जाए तो भारत समरुद्धी में पीशे है मानना पड़ेगा और इसलिए हम सरवांगिन विकास के पक्ष में सामाजिक न्याय की उस उंचाई को प्राप्त करने के पक्ष में दिसा में हमें आगे बढ़ना है चाहे पूरी विफारत हो चाहे नौर्थिस्ट हो हमें उन चीजों को प्राप्त करना है और उसलिए जो ननीती कितनी सफल हुई है सो हंड्रेड एस्प्रेस्टल डिस्टिक पर विशेस काम किया नवजवान अफसरों को लगाया गया स्ट्रेडिजी बराई गई अज दुनिया उस मोडेल की चर्था कर रही है और आज हंड्रेड डिस्टिक देश के कौने कौने में जो पीशे माने जाते थे उसको बोज मान लिया गया था आज स्थितिये बनी है को हंड्रेड डिस्टिक अपने अपने राज्य में लीड कर रहे है राज्य की एवरेज से भी उपर जा रहे है और इस सफंता को देख करके सामाजिक नाएकि इस भावना को मजबूत करते हुए सो डिस्टिक में से आगे बढ़ करके जमीदी स्थर पर ले जाने के लिए पांसो ब्लॉक तक उनको एश्परेशनल डिस्टिक के नाते अडेंटिफाइ करके उसको मजबूती करने का काम चल रहा है और मुझे विश्वास है ये एश्परेशनल ब्लॉक्स है वो एक विकास का नय मॉडल बनने वाले है वो एक प्रकार से देश के विकास के एक नए उर्जा केंदर बन्दे की संभावना रखते हैं और उस दिशा में भी हम आगे बढ़ रहे हैं मानि ये सांसद गण आज विश्व के नजर भारत पर है शित्य उद्ध के समय हमारी पहचान गुट निर्पेक्ष देश के रुप में रही उस समय की जो जरूरत थी उसके जो लाब होने थे उस समय से हम गुजरे हैं लेकिन अब भारत का स्थान कुछ और बना है और इसलिए उस समय गुट निर्पेक्ष की अवस्था आवशक होगी आज हम उस नीती को लेकर के चल रहे हैं जिस नीती को अगर हमें पहचान रहा है तो विश्व मित्र के रूप में हम आगे बढ़ रहे हैं हम दुनिया से मित्रता कर रहे हैं दुनिया हमारे में मित्र खोज रही है ये प्षायद विश्व में एक भारत ने और दूरी नहीं हो सके उतनी निकरता उस रास्ते पर चल करके भी हम अपनी विश्व मित्र के रूप में भाव आज सभलता पुरवक आगे बढ़ा रहे हैं और मुझे लगता है कि इसका लाप आज भारत को हो रहा है भारत आज दुनिया के लिए एक स्टेबल सप्लाइचेन के रुप में उभर रहा है और आज विश्व की ये जरुवत है और उस आवश्यक्ता की पूर्ति करने का काम जी ट्वेंटी में भारत ग्लोबल साउट के आवाज बन करके हो रहा है ये बीज जी ट्वेंटी समीच में जो बीज बोया गया है मेरे देश्वासी आने वाले समय देखेंगे कि वो ऐसा बटवरुख्ष बनने वाला है, विश्वास का ऐसा बटवरुख्ष बनने वाला है, जिसकी साया में आने वाली पीडियां, सदियों तक एक गर्व के साथ अपना सीधा तान करके खड़ी रहेगी, ये मुझे विश्वास है. इस G20 में एक बहुत बड़ा काम हमने किया है, बायो फ्यूल एलाइंस का, हम विश्वा के नेतरुत्व करते रहें, दिशा दे रहें हैं, और विश्वा को बायो फ्यूल एलाइंस में दुनिया के सभी देश, देखते ही देखते, उसकी सदस्तिता ले रहे थे, और एक बहु भारा भारत कर रहा है चोटे-चोटे महादवीप उनके साथ भी आर्थिक कोरिडोर बनाने की दिशा में हमने बड़ी मजबूती के साथ कदम उठाए है आदेनी बंदुगां आदेनी उप्राश्पती जी आदेनी स्पीकर महोद आए आज हम यहां से बिदाई लेकर के नए भवन में जा रहे हैं संसत के नए भवन में बैठने वाले और ये शूब है गणेश चतुरती के दिन बैठ रहे हैं लेकिन बैए एक आप दोनों महनुभावों को एक प्राथना कर रहा हूं एक विचार आपके सामने रख रहा हूं मैं आशा करता हूँ कि आप दोनों मिल करके उस विचार पर जहां भी जरुवत पड़े मन्थन करके कुछ निर्णे अवस्य के ये और मेरी प्रात्ना है मेरा सुजाव है कि अब हम जब नए सदन में जा रहे हैं तब इसकी गरिमा कभी भी कम नहीं होनी चाहिए इसे सिर्फ पुरानी प्रावलामेंट कहकर के छोड़ दें ऐसा नहीं होना चाहिए और इसलिए मेरी प्रात्ना है कि भविश्य में अगर आप सहमेती दे दोनों महावन भाव तो इसको संविधान सदन के रुप में जाना जाए ताकि ये हमेशा हमासे रखसे के लिए हमारी जीवन प्रेना बनी रहेगी और जब संविधान सदन कहेंगे तब उन महापुर्षों का याद भी उसके साथ जुड़ जाएगी जो कभी समिधान सभा में यहां बैठा करते थे गणमान ने महापुर्ष बैठा करते थे और इसलिए भावी पीडी को ये तोभा भी देने का आफसर हमें जाने नहीं देना चाहिए मैं फिर एक बार इस पवित्र भूमी को प्रणाम करता हूँ यहां पर जो तफस्या हुई है जन कल्यान के लिए संकल्प हुए है इसको परिपूर्ण करने के लिए साथ दसक से भी अधिक समय से जो पुर्शावत हुआ है उन सब को प्रणाम करते हुए मैं मेरीबानी को विराम देता हूँ और नए सदन के लिए आप सब को शुब कामनाई देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद